वेलकम बैक तो आज के सु बीडियो में हम लावने स्थिरम का करेंगे प्रोब्रम थर्ड ठीक है तो कोस्चन क्या है इसको स्थिरम का प्रोब्रम थर्ड है असान है अच्छे से करेंगे सारे कोश्चन करेंगे हम हर टाइप के तो विडियो को लाश्ट तक देना ठीक है चलो इसको स्थिरम करते हैं फिर सॉलूस्चन गिवन गिवन वाई इसकोल टू एक कॉस लॉग एक्स प्लस बी साइड लॉग एक्स अच्छा प्रूफ करना है हमें एक्स इस्क्वाईर वाई एन प्लस टू तो कोश्चन से हमें थोड़ा सा एक सी समझ में आ रहा है कि पहले वाई हमारा दिया हुआ है तो एनट डेरिव अग्क्राइब मालनें तो मैं चेक्वाई आप्स यहां प्लाई नहीं करेंगे एक्सिस्क्वाईर इंट वाई एन प्लस टू वाई एन प्लस दू तो इसको हमें देखना है त्वाई थे तक ही अपलाई करेंगे तो यहां पर सेकेंड और तक ही निकालते हैं तो यहां पर क्या होगा सब्सक्राइब यहां यहां पर लिखते हैं एहां से कामन लिकिए तो यहां इंस वे और में ओपलाई कर लेते हैं तो वे हो जाएगा x y1 is equal to minus a sin log x plus b cos log x तो इतना हो गया अगेर इसे x के respect में differentiate करते हैं आप में product rule लगेगा product rule लगाते हैं first into second का derivative y1 का derivative हो जाएगा y2 plus y1 into x का derivative x के respect में हो जाएगा 1 is equal to minus a sin log x का हो जाएगा cos log x again log x का x के respect में 1 by x तो x यहाँ पर लिख लेते हैं cos log x का हो जाएगा minus b sin log x again x का log x से जाएगा x result x तो x यहाँ पर लिख लेता है भी by x again हम यहाँ से 1 by x कॉमन लेते हैं इधर multiply कर लेते हैं तो हो जाएगा x square y2 plus x y1 ठीक है माइनस कॉमन लेते हैं यहाँ से तो बच जाएगा हमारा a cos log x plus b sin log x ठीक है अब यहाँ पर जाएगा तो हमारा y है ठीक है तो यह हो जाएगा हमारा x square y2 plus x y1 is equal to minus y तो यह हमारा step हो गया जहाँ पर हमारा Levenish theorem को apply करना होगा जैसा कि question में दिया हुआ था n plus 2 तो second derivative तब हम निकाल लिए अब यहाँ पर हम आसानी से Levenish theorem apply करेंगे और आगे question को proceed करेंगे ठीक है तो यहाँ अब Levenish theorem apply करते हैं हम तो चलो अब Levenish theorem apply करते हैं Levenish theorem क्या होता है n c 0 u n into v plus n c 1 u n minus 1 into v 1 plus n c 2 u n minus 2 v 2 and so on ठीक है तो मुझे उमीद है कि तुम सब को Levenish theorem का जो formula है याद होगा और यार थोड़ा सा इतना तो कर सकते हो न पहले तो पहले Levenish theorem का जो formula उसके एक बार अच्छे से मतलब copy पर लिख के practice को memorize कर लो एक बार ठीक है क्योंकि एक्जाम में तो भाई question आना ही है करना ही है तो इसे याद करने में ही भला ही है तो Levenish theorem apply करने के बाद हो जाएगा y n plus 2 n plus 2 y n plus 2 into x square plus n y n plus 1 ठीक है x square का derivative हो जाएगा 2x plus n into n minus 1 अपन factorial 2 e y n plus 1 y n हो गया into 2x derivative हो जाएगा 2 ठीक है तो x square into y2 का Levenish theorem हमने apply कर लिया इसको close कर लेते हैं अब इस पे Levenish theorem apply करते हैं तो हो जाएगा y1 into x plus y y1 plus n into x ठीक है into x plus n into y n into x का x respect में derivative हो जाएगा 1 अब सेकेंड मतलब इसके बाद वाला जो ठीक हो जीन होगा ठीक है तो यहां तक भी Levenish theorem होगा हमारा is equal to minus y अब इसे simplify करते हैं imply that x square y n plus 2 plus 2nx 2n x y n plus 1 2 से 2 factored cancel plus n square y n minus n y n ठीक है n y n plus यहां से हो जाएगा x into y n plus 1 plus n y n इस y1 को इदा लागते हैं तो प्लस हो जाएगा ही y n equal to 0 n y n n y1 एक cancel हो गया ठीक है तो हो जाएगा ही x square y n plus 2 इन्टो अच्छा यहां पर देखो कुछ common होगा 2nx अच्छा x into y n plus 1 x into y n plus 1 तो प्लस हो जाएगा 2n plus 1 into x y n plus 1 अब इसमें y n और y n कमो लेते हैं तो हो जाएगा n square plus 1 y n is equal to 0 तो हमें यही प्रूब करना था पानले उन्हें प्रूब भी कर लिया ठीक है तो आज के इस वीडियो में इतना है नेक्स्ट वीडियो में हम लाब निज थिरम का next question करेंगे तो नेक्स्ट वीडियो भी आप जरूते हैं थैंक्यू तो मुच वाचिं इस वीडियो जाहिए